Morning class first. Open your GK notebook and open page number 22. तो बच्चा पेज नंबर 22 आपका है read for rhyme. Okay, read for rhyme. Look at the picture and tick write the correct words, tell me the name of the rhyme. तो बच्चे जैसे कि मैंने आपको पहले भी पढ़ाया था, इसमें रिवीजन चल रहा है। तो यहाँ पे बहुत सारे क्या है, राइम है, पोएम है, और आपको क्या करना है, इनके सही नाम टिक करने हैं। तो यहाँ पे, यहाँ पे इन्होंने हमको राइम्स के नेम दे रखे हैं। आपको क्या करना है, उन राइम को आइडेंटिफाई करना है, पहचानना है कि क्या कौन सी राइम ये होगी। तो फर्स्ट है I want to curd and burger. तो ये कौन सी वाली पोएम थी, I want curd to eat curd and burger. तो इसमें क्या किया था हमने, I want to eat curd, तो यानी कि आपने कर्ड वाले में निशान लगाया था। तो ये वाली कौन सी पोएम थी, ये थी आपकी कौन सी वाली, लिटिल मिस मफिट वाली। कौन सी पोएम थी, लिटिल मिस मफिट। अभी आपका रिटर्न वर्क भी हो जाएगा, मैं ओनली आपको अभी ओरली बता रही हूँ। फिर दूसरा है आपको we will get water to in a tub and pail. ये हम पानी लेने के लिए जाएंगे कहाँ, टब में या पेल में। तो किस में, किससे पानी लेके आए थे ये, पेल यानी कि कुएं से। तो ये वाली कौन सी पोएम थी, ये थी आपकी जैक एंड जिल वाली पोएम, जैक एंड जिल। आपने छोटी क्लास में राइम्स पढ़ी होंगी, उसमें सब आपकी ये राइम है। फिर है I will go in the spout and garden, ये स्पाइडरमैन है, तो यानी कि ये कौन सी पोएम है, ये है आपकी इंची विंची स्पाइडर। फिर है I will sit on the wall, ये tree, I will sit on the wall, तो ये कौन सी है, ये सबको लर्न है, Humpty Dumpty sat in a wall. और I have three bags fur and wool, तो मेरे पास थ्री बैग्स हैं, किसके हैं, वुल के। तो ये कौन सी पोएम है, बाबा ब्लैक शिप। आप सबने पढ़ रखी हैं ये पोएम्स, तो सबने हम ये काम पहले भी कर रखा है, तो हम इसको रिटर्न वर्क में करते हैं। So open your notebook. First of all write chapter name, read for rhyme. अब look at the picture and tick right for the correct word, tell the name of the rhyme. देखिए आपने टिक करना है, उसके बाद आपने, उसके बाद आपने, न, पोएम का नाम लिखना है। तो सबसे पहले है I want to eat curd and burger, तो ये जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था नेम ऑफ राइम, तो ये है लिटिल मिस मफिट। दूसरा है we will get water in tub and pail, तो इस पर पेल पे टिक होगा और ये कौन सी पोएम है, जैक एंड जिल। थर्ड है I will go in the spout and garden, तो स्पाउट वाले पे आप टिक करोगे और ये कौन सी पोएम है, Incy Wincy Spider. Now turn your page.
अब है फोर्थ वाला I will sit on wall wall में आप टिक करोगे और कौन सी पोएम है? हम्प्टी डम्प्टी। फिफ्थ वाला है I have three bags of fur and wool तो कौन सा है? वुल। वुल पे आप टिक करेंगे और ये कौन सी पोएम है? बाबा ब्लैक शिप। तो बच्चों आपका क्या करना है, आपको इसमें पोएम की नेम भी लर्न करने हैं और इस पर टिक मार वाले भी लर्न करने हैं। तो ये आप अपने रिटर्न वर्क में वंस अगेन करोगे और साथ में इनको लर्न भी करोगे। तो ये अपनी नोटबुक में करिएगा। तो आज हम इतना ही करेंगे। ओके।